ओके, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी लखनऊ का एक्सपेक्टेड कट ऑफ के ऊपर बात करने वाला हूं दोस्तों। जी हां दोस्तों, पीजी की एक्सपेक्टेड कट ऑफ के ऊपर बात करने वाला हूं दोस्तों। एमए हिस्ट्री में आपका कितना कट ऑफ जा सकता है, एमए सोशियोलॉजी में इस बार कितना कट ऑफ जा सकता है, एमए पॉलिटिकल साइंस में इस बार कितना कट ऑफ जा सकता है, तो इसके ऊपर मैं आप लोगों को डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा वीडियो को अंत तक देखना। कट ऑफ के बारे में जानने से पहले आप लोगों को ये जानना होगा कि bbau में कट ऑफ कैसे आती है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि आपकी क्लासेस में कितनी सीट होने वाली है। यहाँ पे इन लोगों ने बहुत अच्छे से मेंशन कर दिया है। लेकिन दोस्तों इसमें अगर आप लोग ध्यान दोगे तो इसमें आप लोगों को ओबीसी का कैटेगरी देखने को नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोग को ओबीसी का कैटेगरी देखने को नहीं मिलेगा, मतलब कि यूनिवर्सिटी में ओबीसी का कैटेगरी है ही नहीं। जितने भी ओबीसी के स्टूडेंट हैं सब यूआर कैटेगरी में आ जाते हैं। बाकी ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पे थोड़ी सी राहत है कि उनकी अलग सीट दे दी गई है। बाकी दोस्तों अब मैं आप लोगों को एक्सपेक्टेड कट ऑफ के ऊपर में बताऊंगा तो आप लोगों को सभी चीज़ बहुत अच्छे से पता चल जाएगी। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपकी क्लासेस में कितनी सीट होने वाली है। तो नंबर ऑफ सीट है जो बहुत ही ज़्यादा कम है, मतलब कि बहुत ही कम बच्चों का एडमिशन होने वाला है। तो इसका मतलब कि आपकी जो कट ऑफ है थोड़ी बहुत हाई जाने वाली है। लेकिन दोस्तों जो कट ऑफ जाने वाली है, मैं पिछले साल के डाटा के एनालिसिस के आधार पर ही मैं इस बार का आपको कट ऑफ को बताने वाला हूँ। तो दोस्तों मैंने आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा प्रेजेंटेशन बना दिया है, जिसके थ्रू आपको चीज़ों को समझने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए एम ए हिस्ट्री का पिछले साल का कट ऑफ के ऊपर दिखा रहा हूँ। एनालिसिस कर सकते हो आप खुद से कि पिछले साल कितने नंबर पर यहाँ पे एडमिशन हुआ था। तो आप लोग देख सकते हो कि दो सौ बत्तीस नंबर आप लोगों का जो पिछले साल जिसका आया था उसका सबसे पहले एडमिशन हुआ था। और दोस्तों इससे ज़्यादा आप लोग को यह जानना जरूरी है कि पिछले साल जो आपका एग्जाम हुआ था वह चार सौ नंबर आया था, मतलब जो ये नंबर है आपका दो सौ बत्तीस आपका ये चार सौ नंबर में है। लेकिन दोस्तों इस बार जो आपकी एग्जाम हुआ था वह तीन सौ नंबर का हुआ था। तो इस बार जो आपकी कट ऑफ जाने वाली है आपकी तीन सौ नंबर के आसपास में जाने वाली है। और आप यहाँ पे ध्यान से देख सकते हो कि आपकी जो कट ऑफ है आपकी दो सौ बत्तीस के आसपास में गई है, यानी कि चार सौ में। तो हम ये बोल सकते हैं कि जिसका फिफ्टी परसेंट के आसपास में मार्क्स आया था पिछली बार, आराम से एडमिशन हो गया था। तो अभी जो मैं आप लोगों का कट ऑफ बताऊंगा वह तीन सौ नंबर का फिफ्टी परसेंट के आसपास का कट ऑफ बताऊंगा, यानी कि जिसका नंबर एक सौ डेढ़ सौ के आसपास में आया है उसका आराम से एडमिशन में हो जाएगा। तो इसके लिए मैं आप लोगों के लिए एक प्रेजेंटेशन बनाया हूँ दोस्तों, जहाँ पे मैं आप लोगों को चीज़ें को बहुत ही बारीकी से समझा दूंगा। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका एम ए हिस्ट्री में जिसका लगभग आप यहाँ पे ध्यान से देख सकते हो, एम ए हिस्ट्री में जिसका यूआर कैटेगरी में है और उसका एक सौ तीस नंबर से ज़्यादा मार्क्स आया है तो आराम से यूआर कैटेगरी में एडमिशन ले लेगा। और वहीं दोस्तों बात करते हैं एससी कैटेगरी का, तो जिसका इस बार एससी कैटेगरी में सौ नंबर से ज़्यादा मार्क्स आया है वो आराम से एम ए हिस्ट्री में एडमिशन ले लेगा। और दोस्तों एससी कैटेगरी का, सॉरी एसटी कैटेगरी का आप देख सकते हो जिसका नंबर अस्सी से ज़्यादा है वह आराम से इस बार एम ए हिस्ट्री में एडमिशन ले लेगा। और वहीं दोस्तों इस बार ई डब्ल्यू एस वालों का एक सौ पंद्रह के आसपास में अगर आपका नंबर है तो मैं ये कह सकता हूँ कि आराम से आप bbau में एडमिशन ले लोगे। तो ये तो हुआ दोस्तों आपका हिस्ट्री का कट ऑफ की इस बार जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जा सकती है। लेकिन दोस्तों जो आपके लोग की इस बार की कट ऑफ है फ्लक्चुएट इसी नंबर के आसपास में करने वाली है। सो अगर आपका नंबर इसके आसपास में है या तो फिर बीस नंबर कम है या तो फिर बीस नंबर ज़्यादा है, तो आप लोग ये मान के चलना कि आपका आराम से एडमिशन हो जाएगा। तो वहीं दोस्तों आप बात करते हैं आपका एम ए सोशियोलॉजी का। एम ए सोशियोलॉजी के ऊपर आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैं पिछले साल का भी कट ऑफ ला कर रख दिया हूँ, सो आप लोग यहाँ पे आराम से देख सकते हो। एम ए सोशियोलॉजी में पिछले साल दो सौ पचपन नंबर पर यहाँ पे एडमिशन हो गया था जनरल कैटेगरी वालों का। तो अगर हमको यूआर कैटेगरी का अगर आपको मार्क्स मिल जाता है तो ये आप अनुमान लगा सकते हो कि एससी कैटेगरी का कितना जा सकता है, एसटी कैटेगरी का कितना जा सकता है, तो ये आप खुद से अनुमान लगा सकते हो। तो पिछले साल जो आप लोग का एग्जाम हुआ था वो आप सब लोगों को पता ही हुआ कि चार सौ नंबर का हुआ था, तो ये चार सौ नंबर के आसपास की डाटा है। लेकिन इस बार आपका एग्जाम तीन सौ नंबर के आसपास का हुआ है, तो इस बार जो कट ऑफ जाएगी वह तीन सौ नंबर के ही अप्रोक्स में जाएगी। तो चलिए अब सोशियोलॉजी का हम कट ऑफ के ऊपर चेक कर लेते हैं कि सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी का इस बार कितनी कट ऑफ जा सकती है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए सोशियोलॉजी का आप यहाँ पे देख सकते हो, आपके लिए मैं एक प्रेजेंटेशन बहुत ही अच्छे से बना के रख दिया हूँ, जहाँ पर आप आराम से बारीकी से सभी चीज़ को समझ सकते हो। तो इस बार अगर आप, तो इस बार अगर आप यूआर कैटेगरी से आते हो और आपका इस बार एक सौ चालीस से ज़्यादा नंबर है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि आप एम ए सोशियोलॉजी में आराम से एडमिशन ले लोगे। वहीं दोस्तों अगर आप एस सी कैटेगरी से हो और आपका नंबर एक सौ पचास, एक सौ पाँच से ज़्यादा है, माने एक सौ पाँच से प्लस है, तो आप आराम से सोशियोलॉजी में एडमिशन ले लोगे। और वहीं दोस्तों अगर आप एस टी कैटेगरी से आते हो तो आपका पचासी नंबर यानी कि पचासी नंबर से भी ज़्यादा है, मतलब इससे प्लस है, तो आप आराम से एडमिशन ले लोगे। और ई डब्ल्यू एस वालों का थोड़ा सा ज़्यादा है, अगर एक, आपका नंबर एक सौ बीस से ज़्यादा है तो आप आराम से ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में एडमिशन ले लोगे। तो ये हुआ आपका एम ए सोशियोलॉजी का। और फिर से वही बात मैं बोलूँगा दोस्तों, आपकी मार्क्स अगर इससे दस नंबर ज़्यादा है या फिर दस नंबर कम है तो मैं आप लोग डरने की कोई बात नहीं है, आपका आराम से यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो जाएगा। आप लोगों को बस यूनिवर्सिटी में रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत है। अब दोस्तों हम एम ए पॉलिटिकल साइंस की बात कर लेते हैं। तो इसके लिए हम पिछले डाटा को उठा, उठा के एक बार देख लेते हैं कि पिछले साल एम ए पॉलिटिकल साइंस में कितनी कट ऑफ गई थी, उसके हिसाब से ही मैं आप लोगों को एम ए पॉलिटिकल साइंस का भी बताऊंगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एम ए पॉलिटिकल साइंस का पिछले साल कितने नंबर पर इन लोग का एडमिशन हुआ था, ये आप लोग यहाँ पे आराम से देख सकते हो। इसके हिसाब से आप खुद से भी अंदाजा लगा सकते हो कि इस बार आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है। लेकिन फिर से वही अपडेट, ये जो आप लोगों की डाटा है ये टोटल चार सौ नंबर का है, तो आपका जो इस बार एग्जाम हुआ था वह टोटल तीन सौ नंबर का हुआ था। तो इसके अप्रोक्स में आप लोगों को कट ऑफ निकालनी है, ना कि इसके अप्रोक्स में आपको कट ऑफ निकालनी है। तो चलिए इसकी जो मैंने आप लोगों को कट ऑफ निकाला है उसको मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि मैंने किस तरह से यहाँ पे कट ऑफ निकाल के आप लोगों को दिखा दिया है। सो आप लोग यहाँ पे आराम से देख सकते हो। अगर आप एम ए पॉलिटिकल साइंस में बीबीयू में एडमिशन लेना चाहते हो तो आप यूआर कैटेगरी से हो तो आपका मार्क्स लगभग एक सौ पैंतालीस प्लस है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि आप आराम से यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लोगे। हाँ दोस्तों, इस बार एम ए पॉलिटिकल साइंस की थोड़ी सी कट ऑफ हाई जा सकती है क्योंकि पॉलिटिकल साइंस का बहुत ज़्यादा डिमांड होता है। वहीं अगर आप एससी कैटेगरी से आते हो और आपका मार्क्स लगभग एक सौ बीस प्लस है तो आप आराम से बीबीयू में एडमिशन ले लोगे। और वहीं दोस्तों अगर आप एसटी कैटेगरी से आते हो और आपका मार्क्स लगभग सौ नंबर से ज़्यादा है तो आप आराम से बीबीयू में एडमिशन ले लोगे। और दोस्तों अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से आते हो तो आपकी मार्क्स लगभग एक सौ पच्चीस के आसपास में है तो आप आराम से बीबीयू में एडमिशन ले लोगे। और दोस्तों फिर से वही बात कि अगर आपका मार्क्स लगभग दस नंबर ज़्यादा है या तो फिर दस नंबर कम है तो आप लोग होपलेस मत होना, आपका आराम से एडमिशन हो जाएगा यूनिवर्सिटी में। बस आपको करना क्या है तो आपको समय से यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन कर देना है। और दोस्तों अगर ओबीसी कैटेगरी वाले ये सोच रहे होंगे कि बीबीयू में ओबीसी का कैटेगरी क्यों नहीं है, तो मैं आप लोगों को बता दूं बीबीयू में जो फिफ्टी परसेंट सीट है यहाँ पे एससी एसटी स्टूडेंट के लिए रिजर्व है। अब कैसे मैं आप लोगों को चलिए डाटा के थ्रू दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोगों को मैं एक, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों, इसमें आप लोग ध्यान से देखना, इसमें आपका एस सी एस टी का जितना सीट है आप लोग दोनों को जोड़ लो, यानी कि तेरह प्लस सात हो गए आपके टोटल बीस नंबर, बीस हो गए, तो इसमें बीस सीट आपका S C S T category के हो गए। तो आपका जो टोटल इसमें सीट है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, आपका टोटल सीट चालीस है, जिसमें कि आपका एस सी एस टी को मिला करके ही बीस हो जा रहे हैं। तो आप लोग आराम से अपने कैलकुलेट कर सकते हो, किसी भी आप अगर कोर्स में एडमिशन ले रहे हो तो एस सी एस टी को मिला करके यहाँ पे फिफ्टी परसेंट को एडमिशन लेना रहता है। और दोस्तों ये जो बी बी ए यू है ये आपका S C S T act के तहत इस यूनिवर्सिटी को स्टैब्लिश किया गया था, जिस कारण यहाँ पे एस सी एस टी के लिए फिफ्टी परसेंट का सीट रिजर्व दिया गया है। और दोस्तों जो आप लोग ओ बी सी कैटेगरी वाले स्टूडेंट हैं, ओ बी सी कैटेगरी वाले you are category के कैटेगरी में ही आ जाते हैं। तो यहाँ पे एक बेसिक अपडेट था आप लोगों के लिए। तो आप लोग के यहाँ पे कट ऑफ से रिलेटेड थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, और इस बार जो बी बी ए की कट ऑफ होती है वह थोड़ी अलग ढंग से आती है, क्योंकि इसमें ओ बी सी का कैटेगरी देखने को नहीं मिलता है। बाकी दोस्तों मैंने आप लोगों को जो कट ऑफ के बारे में दिखाया, आप लोग एक बार इसको और आराम से देख लो। आप लोग की जो कट ऑफ है ये इतने के आसपास में ही रहने वाली है। अगर आप इस बार बी बी यू में अगर आप लोग इन तीनों कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हो तो इसके आसपास में अगर आपका नंबर है, हाँ अगर इसके आसपास में बीस नंबर ज़्यादा है या तो फिर बीस नंबर कम है, तो आप लोग होपलेस मत होना, आप लोग का एडमिशन आराम से बी बी यू में हो जाएगा। बस आपको करना क्या है, तो आपको समय से बी बी यू के रजिस्ट्रेशन कर देना है। आप लोगों ने अगर समय से रजिस्ट्रेशन कर दिया तो आप लोग का एडमिशन होने से कोई नहीं रोक सकता। और दोस्तों इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए अभी और भी बहुत बहुत सारी कट ऑफ के ऊपर वीडियो लाने वाला हूँ। तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप भाई के चैनल पर नए हो तो प्लीज़ भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, क्योंकि मैं आपके लिए कट ऑफ के ऊपर वीडियो लाते रहता हूँ। आप आपको बी बी यू से रिलेटेड जो भी अपडेट है मैं आप लोगों को समय से देते रहता हूँ। इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज़ भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आप कोई भी अपडेट को मिस ना कर सको। बहुत बहुत धन्यवाद।